Hello students, in this video we will see about third kingdom that is fungi. Okay, so there is activity given. You have to take a moist piece of bread or bhakri and keep in container for 2 to 3 days. दो से तीन दिन के लिए आपको ब्रेड या तो भाकरी थोड़ी सी मॉइस्ट पीस, थोड़ा सा उसका गीला हुआ हुआ पार्ट लेना है और उसको एक अच्छे से ढक्कन लगाकर एक डब्बे में बंद कर देना है दो से तीन दिन के लिए। और दो तीन दिन बाद उस पर एक fine cotton thread take like tuft is found growing on the surface. तो आप देखेंगे कि उसके सरफेस पर फाइन थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स छोटे छोटे थोड़े बारीक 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 छोटे से आ जाएंगे। ओके, उसमें के एक दो आपको कुछ पीसेस लेना है और उसको माइक्रोस्कोप के नीचे you have to observe it under the microscope. So what we will see, we will see this thread like structures called as fungi, and this is nothing but the fungi. आपको ऐसे थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स दिखेंगे जिसको अपन बोलेंगे fungi. ओके, तो ये fungi के कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है वो अपन देखने वाले। These are non green, ये नॉन ग्रीन है, इनका कलर ग्रीन नहीं रहेगा। अब ग्रीन नहीं रहेगा इसका मतलब क्या है, ये खुद का खाना खुद बना सकेंगे क्या? नहीं, ये खुद का खाना खुद बना सकेंगे नहीं। यूकैरियोटिक, यूकैरियोटिक मतलब दो पार्ट देखे थे अपने, दो different prokaryotes, eukaryotes. Eukaryotic means जिसमें न्यूक्लियस अच्छी तरह से दिखेगा, जिसके अंदर के छोटे-छोटे जो ऑर्गेनेल्स है वो सभी वेल डेवलप्ड रहेंगे। इसका मतलब इसमें भी सभी ऑर्गेनेल्स ये वेल डेवलप्ड होंगे, न्यूक्लियस भी बहुत अच्छे से डेवलप रहेगा। ओके, then heterotrophic organism. अब नॉन ग्रीन है, खुद का खाना खुद नहीं बना सकते, तो फिर वो ऑटोट्रॉपिक नहीं हुए, तो वो क्या हो जाएंगे, they may be heterotrophic. Okay, so ये जो fungi रहते हैं वो नॉन ग्रीन है, यूकैरियोटिक है और हेट्रोट्रॉपिक है, खुद का खाना खुद नहीं बनाएंगे। Second characteristics was most of them are saprotrophs, means they feed upon decaying organic matter. ज़्यादा से ज़्यादा ये जो fungi है इसमें ज़्यादा से ज़्यादा इसके हजारों टाइप्स है, वो टाइप्स में से बहुत ज़्यादा टाइप्स ये कैसे है, सैप्रोट्रॉप्स, खुद का खाना खुद तो नहीं बनाएंगे पर वो किस पर जिएंगे, dead and decaying organic matter पर। जो सड़ी गली चीज़ें है उस पर ये उगेंगे, बड़े होंगे और उस पर ही ये अपना न्यूट्रिशन लेंगे। Their cell wall is made up of tough and complex sugar called chitin. उनकी जो सेल वॉल है Cell wall means outer covering. ये किस चीज़ की बनी है? बहुत ही टफ और कॉम्प्लेक्स चीज़ से बनी है, जो किससे बनी है? शुगर से, जिसको नाम क्या है? चिटिन। मीन्स इनके जो सेल्स रहेंगे वो सेल्स पर आउटर कवरिंग रहेगा अच्छे से सेल वॉल का, और वो किस चीज़ का बना है? शुगर का, जो टफ और कॉम्प्लेक्स है, बहुत ही हार्ड है, और जिसको क्या बोला जाता है? चिटिन। इसलिए मशरूम के जो है आउटर कवरिंग ये क्या आते, बहुत ही हार्ड आएंगे उसके हिसाब से। Some fungi are thread like and many nuclei are present in the cytoplasm. Cytoplasm ये एक लिक्विड है, जो लिक्विड किसके अंदर है? ये सेल के अंदर फ्लो होते रहता, और इसके अंदर क्या होगा? बहुत से न्यूक्लाई आपको देखने मिलेंगे। कुछ कुछ fungi तो कैसे है, थ्रेड के जैसे है, सीधे सीधे बस। अब ये देखो ना, ये भी थ्रेड के जैसे ही है, और इसके अंदर क्या मिलेंगे आपको? बहुत से न्यूक्लियाई मिल जाएंगे। न्यूक्लियस एक, अगर ज़्यादा होंगे न्यूक्लियस तो उसको न्यूक्लाई बोला जाता है। Okay, and <clears throat> their examples is Baker's yeast, ये एक एग्जाम्पल्स है। एस्परगिलस, जो कॉर्न पर जो फंगस आता है, जो मक्के पर जो फंगस आता है उसको एस्परगिलस बोला जाता है। Penicillium and mushrooms, they are all the examples of fungi. ये जो एग्जाम्पल है ये क्या है? मशरूम, ये भी क्या है? एक टाइप का fungi ही है। Okay, so this is third kingdom, that is fungi. अब हुआ क्या पता है क्या, 1969 में चार्ल्स विटकर ने क्या, रॉबर्ट विटेकर ने क्या किया है, फाइव ग्रुप्स में क्लासीफाई किया। उसके बाद बहुत से साइंटिस्ट लोगों ने उसमें एडवांस इंफॉर्मेशन ऐड की। Though many systems of classification are introduced after the Whittaker's. Whittaker के बाद बहुत से सिस्टम आए, बहुत से क्लासिफिकेशन आए, बट उसके जो फाइव किंगडम्स है वो बहुत ही ज़्यादा क्वांटिटी में, बहुत ही ज़्यादा लोगों ने, बहुत ही ज़्यादा कंट्रीज ने एक्सेप्ट कर लिया, क्योंकि ये बेसिक था बट बहुत ही ईजी था। ओके, सो दैट्स वाई, इसलिए तो अपने को रॉबर्ट विटेकर की क्लासिफिकेशन टेक्स्ट बुक में दी है, है ना, क्योंकि वो इम्पोर्टेंट है। सो ये टॉपिक भी बहुत इंपॉर्टेंट है। Okay, then there is classification of microbes, so it will be seen in next video. Till then, bye, and if you like my video, like, share and subscribe. Okay, bye.